एक जन्वरी 2019 के बाद पंजी क्रित वानी जिक वहनों को आपात कालीन प्रती क्रिया समंथन प्रणाली के साथ एकी क्रित करने वाला हिमाचल देश का पहला राज्यवन कर उब्रा है दिल्ली में हुए निर्भया प्रक्रण के बाद 2017 में केंद्र सरकार द्वारा निर्देश चौरी के ज्राने के बाद परिवहन विभाग ने वानी जिक वहनों के पंजी क्रण के लिए वहन लोकेशन ट्रेकिंग डिवाइस और पैनिक बटन लगाना अनिवार्य कर दिया जु आज हमारे लिए बहुत तपुन दिन है कि हिमाचल प्रदेश ने एक नया इनिशेटिव लेते हुए जो लोकल ट्रेकिंग डिवाइस के लिए कंट्रोल रूम के साथ जोड़ते हुए एक बेहतरी ने शुरुआत की है जो हमारे ट्रांस्पोर्ट के सेक्टर में आने बले स करेगी और सबसे बड़ी बात इसमें के चाहे वो महिलाओं के चाहे वो बच्चों की बेटियों की सुरक्षा की बात है और उनकी साहिता की बात है उस बात को भी हम सुनिश्चित कर पाएंगी और इसके साथ साथ में कहीं अगर घटना दुरघटना अगर होती है तो उस सारी चीज में मदद जल्दी से पहुंच सके रेस्क्यू ऑपरेशन करके लोगों के जीवन को उस संकट में बचाये जा सके उसमें अभी इसका बहुत बड़ा रोल रहने वाला है मैं ट्रांसपोर्ट विभाग को मंत्री जी को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ कि गाड़ी चन्नाई में भी बैंगलॉर में भी लोकेट हो रही है उसकी स्पीड क्या है तो यहीं बैठे बैठे उसको जो है वो आप मोनिटर कर सकते हैं उसको उसकी जानकारी हासिल कर सकते हैं उस देशी से एक बहुत मुत्तपुन एक इनिशेटिव शिमाचल परदेश सरकार की मादियम से यहां पर शुरू हुआ है और टेकनोलजी के एक बहुत बड़ा रोल जिस परकार से पूरी देश दूनिया में बढ़ता जा रहा है शिमाचल उसमें अग्रणी होकर कि उसका अनुसरन करते हुए उसका लाब ले रहा है क्योंकि अभी एक शुरूआत हुई है और उसको थोड़ा साम थोड़ा अग्जामीन करनेंगे वो कैसे किया जा सकता है क्योंकि वो सरल काम नहीं कठिन काम भी है तोड़ा लेकिन फिर भी उस दिशा में आने वाले समय में जिस अब नियमों में सारी चीजों को शामिल करने के बाद ये एंशियर किया जा रहा है सुनेशित किया जा रहा है कि ये डिवाश लगे तो उसमें क्या रास्ता निकलता है उसको वर्क आउट करेंगे